कि नमस्ते स्वागत है आप सभी का टॉक्पित अजय के इस एक और खास एपिसोड में और आज का जो यह एपिसोड है उसका पूरा देखेंगे क्यों देखेंगे क्यों कि आज का एपिसोड बड़ा खास होने वाला है आज हमारे बीच में एक ऐसी सक्षियत आने वाले हैं जिन से मिलने के लिए हमें भी बड़ा बेताब था उनके बारे में छोटा सा वीडियो देखेंगे और वीडियो देखने के बाद उनको हम यहां पर आमंदित करेंगे तो मैं जिनका वीडियो प्रारंब करने वाला हूं आज हमारे बीच में आने वाले हैं श्री आईश गुपता जी आप एक रेकी हिलर होने के साथ-सद आपके पास वर्लिक का सबसे यंगेस रेकी हिलर होने का टेग है आपके पास वर्ल्ड रिकॉर्ड है आप अंक जोतिज भी हैं और साथ ही आप टेरो काइड़ है भारत के क जो सिच्वेशन आई थी उस कोविट सिच्वेशन में भी आपने डेर सो से दो सो लोगों को रेकी के थुरू ठीक किया है तो ऐसी सक्षियत आज हमारे बीच में अपधारने वाली है इस छोटे सी वीडियो के बाद में आप सभी इनसे मिलेंगे तो चलिए छोटा से वीडिय अपने बीच में लेके आता हूं है है बद्द स्वागारे आपका हमारे स्कारेग्रम में और स्वागातार आपकी कुछ इंस्टाग्राप में पोस देखी आपके वारें जब देख रहा था तो आपकी एंपे टेक लाइन लिखी थी वर्ल्ड यंगेस्ट रेकी हिलर और ये जो एक कायटल है ये मिलना बड़ मुख्यल होता है विश्व का सबसे यॉंगेस्ट होना तो रेकी ही क्यों रेकी ही ह्यो हैँ ये स्वी डिक काкі को य क्यूं कि ये मेहारेसी एंपोर्टिन पार्टर आएक्टिन वारी क्यों अगर थोड़ा भाद मुझे हम जा धिख गाईं, मैंने मेड़ी इसका झायर हमे इसीज है था था बोर उदने सब Iya अर अर मम बॉल्ह दे उने किया था जब। जब दो खुझा यहां भी आजा हमे तव इसी हिले करे तो टॉर अटि도 पर शॉरत करे तो तो लेट्स प्राइब, मुझे शॉरिटी नीटी कि इसा कुछ अच्छी चाइसी चीज ठीक हो जाएगी कि कैंसर एक ऐसी चीज है जो की मेरा समानना है जिसको कैंसर होता उससर दादा इसकी फैंली सफर करती है तो लेट्स चीज रगए जब डाइगनोस्ट वा तो मुझे तीन से चार में रही लिग करते हैं और ही लिग स्टार्ट करने के तीन से चार में बाद जब रही चेकप करवाएगे अपोल हो लो तो नाख़ू में तब उनका जो डाइगनोस्ट ने बोला कि मेरे बापा को वह आप अपर करिका जो ने खोलते हैं तो उन्हें उन्हें डौकर ने बोलता लोड तरीके से की तो बहां से यह जोली सुरू भी क्योंकि अगर रेकी से चैसे चीज ठीक हो सकते हैं तो बहुत सार्व लोग पी चोटी प्रूटी पर्लीवाइग शुरू इन्हांड़ कुछु की वहां बनकी से्छारे परंदंधर में की जितनी जी जाते लोहों की है कि अंजाब ऺभास परूण में grues जाते लोगों की ये सेवा गर स्फेल कर सकते थाfa सुद्टे सकते हैं तो सामा जी को लेकर आप इस फिल्ड में उत्रे हैं मचे लगता है ये बहुत अच्छा मंदिल जाने के बराबर है ये मंदिल जाने के बराबर है सेवा करना अश्विया में एक चीज और आपके देखी ती आप अभी बीच में अमिता बच्छन जी और रेमोर डिसु क्योंकि वह थे जिन्होंने मुझे वर्ड रिकार्ट से नवादा था और अवर्ड यंगेस्ट रेकी हीड़ उन्होंने ही मुझे शील्ड और शर्टिकेट दिया था वहां से उनसे मुलकात होनी शुरू ही उनसे अनर्जी के बारे में काफी इसक्शन हुआ हुआ देखिष गूबाऊ से शुरू है वहां से भी चुरू ही लिए scientific से किननने कार्ट शर्ट भीलेटल देखियोंसने अच्रत रहें डियन यह गांने चुऽन हो ऎलएं सब अर्ड़ के साथ रहना और हैंगी बश्र ठो और हैं अरंजी जहां हैं और सब तो न कौन ⁼ Nikkières का कुछ चीजे और भी देखी थी मैंने आपके साथ में एक आप कार्ड वाला कोई होता है मुझे वीती जानकर नहीं है पर मैं आपके बारे में जो डिटेल देख रहा था तो उसमें दो तीन चीजे और भी साथ में थी यंगेश्ट नुरोलोजिस्ट इसमें लिखा हुआ था जी जी हां तो वुन सब के बारे में भी हम जानना चाहेंगे असी टारुकाद रीडिंग हम जब बोलते हैं तब बट साह लोगम को अफकॉस पता होगा टारुकाद रीडिंग के लिए कि ये पेमस टॉपिक है तो लोगों के लगता है भविश्वानी बताता है तो पहले त जाता हूं जाता हूं एक तरुकाद रीडिंग मतलब आपके वर्तमान में चाल रहा है उसमें आप क्या चेंजिस लाकर अपना वर्तमान चाहिए वर्तमान में कैसे खुश रह सकते हैं और अभी कुछ सजेशिंस फॉलो करके आप फूचर में क्या चेंजिस टेस पील कर सकत हैं तो आप कहां सही जा रहे हैं कहां गलत जा रहे हैं कहां आपको चेंजिस करने चाहिए क्या ऐसी पॉसिबिल्टीज हैं फ्यूचर में जो हो सकते हैं आपके क्वेस्टिन के आंसर मिलते हैं तो तो यह आपका भश्यवानी नीगता है आपके वर्तमान के बारे में बतात अपकी लाइउस नम्बढ्यों के शवर्ट राफ और नंबर अपना होता है हार एक प्लानिट की एक एनरजी होती हैं, जो आपसे डäreक्ली अनरजीघें और हम ऐसा पजकर छाड़ सर्क्षावान कर आगा था छूछ ऑप एघ और हम एक उस सोर्स ऑफ एनर जी के पार्ट तो अगर हम उस सोर्स ऑएनर्जीा थे नहेंत होते हैं तो आप फिर्ड किहां या कि अजा हवो मारे अंटर कितने पास्टे सतीक्र कि जब तक आपकी बॉड़ी आपका साथ नहीं देगी तब तक आप किसी और से साथ एक्सपेक्ट नहीं कर से तो यह इंपोर्टन्स है निम्रालजी है जाहरो का टेटिक भी क्या बात है मैंने सर यह पहली बार सुना है मतलब जब मैं आपकी आपके बारे में डिटेलिंग कर रहा था तब मैंने चीज पहली बार देखी कि किस तरह से पूरे कार्ड लेके और जब कर रहे थे और कहीं बड़े-बड़े सेलिब्रीटिस के साथ आपने उनका यह सारी जो तो मेडिटेशन को आज की दुईया में या आज के परीपेक्ष में आप किस प्रकार से लेखे और क्यों उसको अनिवार्य होना चाहिए मेडिटेशन मेरे हिसाब से अफकॉस एक फानी वे में बदा रहा हूं बट हाँ मैडेशन वैसा ही है जैसे एक आज के टाइम में हमेशा सही पानी पीना एक बहुत इंपॉर्टेंच जही आज के टाइम पे स्पेशली कि पुराने ताइम में आपको शुद्ध हावा मिल ग तो जब बाहरी दुनिया अपका साथ मही दे रही हो जब बाहरी दुनिया उतनी पॉजिव नहीं तो अपने सराउंदिंग को पॉजिव परना तो मेडिटेशन इस रीजन से बहुत ही जाता नेस्थरी है यह बहुत ही रेगुलर एक्टिविटी हो जैसे कि हमने भी सेंट् दुबाइ पुलिस में लुजब लिए और रेकी सेशन करुआ रहा है क्योंकि और सफेशली मेरा ऐसा मानना है आफ आसा मानना है अफ पॉस मैं सभी को बोल कई मेडिटेशन सब्सक्रा करने के लिए नहीं हो आफ के हैं नहीं हो इन्च्ट ऑनावारे इसा गोल है इंडिया म इडिटेशन इंप्लिमेंटेड होना चाहिए कि एक बार चीज एडुकेशन में इंप्लिमेंटेड है तो वह जेनरेशन चेंज करेंगे हम तो चलिए हम अभी बड़े हो गये हम करेंगे अपकोस आगे कंटीन लेके जाएंगे बट बच्पन से जो चेंज अगर हम अपने साथ इंसान समय बार काफी कम बड़ा है और अपने साथ समय बताना काफी ज़रोगी और जहातक मुझे लगता है कि जब बच्चा स्कूल से ही मेडिटेशन से बहार जाएगा जाएगा जो उसके मन में चलने वाली गलत चीजे हो सकती है गलत बहांतिया हो सकती है मन क जब बाहर निकलेगा पोजिटिव एनरजी सको मिले वाली होगी और मिलेगी मुझे लगता है मिलेगी तो यह काफी अच्छी बात आपने बताई है स्कूल्स में इसको लागू करने वाली बात कि अभी योग को जब जब लागू कर ने की तो अबी शिक्स तक पोचे हैं कि जब लागू कर सकते हैं लेकिन वह बेसिक लेवल पर जहां तक मुझे लगता है योग और सास्त्र सास्त्र विज्यान तो वापस देश में प्रारम होना होना चाहिए मेरा कोई नेगिटेव पॉंट औ व्यू नहीं है जो एडवलोप्मेंट हो रही है है तो कि चेंज इस तो उस पे नहीं हम कुछ कर सकता हैं बट हाँ चेंजेस के साथ अपने रूट के साथ कनेक्टे रह तो सकते हैं आइ गैस वह बिल्कुल भी डिस्पल्ट नहीं है आप बोले कि हाँ ठीक है साइंस टेक्नोलजी है बट आप रूट से जब तक कनेक्टे रहेंगे तब तब त अगर मेरे ममच अपन देख हैं अफकोस मैं बेजुग उन्हें अच्छी उन्हें ही थामस बोल चाहँ करो कि मेरे ड़ थे जिनोंने मुझे मेरे अपका क्वेस्टिन भी समझ रहा हूं क्योंकि यह बहुत ही वाइडरली सोचा जाता है कि बच्चों को नहीं बेज बेज ना जाएं पर इसको पर इसको एक वह कि इसको नहीं है इस फील्ड में तो ऐसा तो बिल्कुल भी नहीं है मेरे मॉमच डाट में फुल सपोर्ट किया एवन मैं उन्हें ही थामस होलुँ आज में जो भी हूं क्योंकि हाँ जनरली दोग नहीं अलाओ करते हैं जो बच्चे अप् करना टारुखाट रीदिंग करना इस सोचल सर्विस लोगों की मदद करना जो अक्च्वल में करना चाहते हैं तो मैं उनके माबाप से बोलना चाहूं कि डेफिनिटली उन्हों आगे बढ़ने दें इसकोप भी बहुत है आप अप अच्छा काम करेंगे तो जब तक आपने अच्छी डिरेक्शन में कर्म करते जाएंगे तो आइगेस यह तो भगवत गीता में भी लिखाया और धुनिया भी बोलते है कि करम करते जाएगे पल किछिंता मत करेंगे पल डेफिनिकली मिलता जाएगा अप अच्छे इंटेंशन से करिए चीज़ां सारी अच्छी वेसे तो वो इंस्पिरेशन माता पीदा तो वेसे भी होते हैं सभी की तो वेसे भी होते हैं और हम लोग के स्पिरिशल लोग है हमारे लिए तो वह सबसे प्रात्मिता होती है आपने यह जो रेकी है शुरूरा केसे खहां से आपने शुरूरा के से अपने शीखने पड़ो किया और केसे आप किसी जर्ने रही थे इसे पताये कि मेरे डाद मुझे बोला कागी और को क्या ही कहा हुआता है और वही ते हैं तो तो आए मुझे और मुझे रुगरु करुआ है वह निगी मुझे लेगी तुग उर्स फिन लेविल्यु और सेर्स मुझे लविल यहुख beneficiो क meusagen तुखी आए मेरे ले रेकी कांझ helfenає यह کुईका है रेकी हीलेंग, लोगों के लिए भी जो लोग अपने प्रॉब्लम से परिशन हैं यह हम इने डिस्कुस किया सो कुछ स्टार्टिंग के दो लेवल मैंने ने जबालपुर से कम्टीट किया और वो प्रोफेशनली सीए भी है, सो वो पिर साउटर्टिका शिफ्ट होगे हैं वहां के वहां जातर मैंने आगे की लेवल्स कुछ यहां आपने देखी को अपना जीवन ही बना लिया जहां सर गए वहां साथ साथ में आप भी गए और आपने माह से सीखा अगर कोई व्यक् क्युकि अभी कोविट के ताइम के बाद आप में थोड़ा नोटिस किया होगा ओल्नाइन रेकी इचिंग का जो कि मैं अभी जितने भी सेशन्स कर रहा हूं यह इंटर्वी कर रहा हूं जान बुछ कर यह एंफसाइज कर रहा हूं कि ओल्लाइन टीचिंग इस नॉट पॉस अभी आप उनलाइन टीचिंग इस नॉट टाल पॉसबल तो हमेरे सेशन्स एल अल अलवर इंडिया वर्कशोप चलती रहती हैं तो आप सिन्सेग्राम जो सकते हैं फेस्बुक ते करनेक्ट हो सकते हैं आपडेट मैं कर रहा हूं अंगलोर में सेशन्स रहते हैं दिली में आपकोस अलग अलग सिटीज में हम लोग सेशन, वोक्षोप और मैस करते रहे हैं सर इसका फ्युचर अप क्या देखते हैं रेकी का, टारो का या निम्रोलजी का इनो का सी फ्युचर अच्छी तीनो का ही है बिकोस निम्रोलजी तो हमारे रूट से ही कनेक्टे है है अँदिन से कनेक्टे हैं, क्योंकि हम सब्ही को बता है लोग नाम चेकर के ही अपना नाम तद्टे हैं वो देफिनितीन है एक ऐसा कॉन्सेप्ट है जो की इंदियन ही थैरपी लिए है अगर आपने पास में सुना होगा इस परस्चिकिसा जो गौतम बुद्धा कर दे हैं तो यह हैं इंडिया की ही बट क्या करें इंडिया की बहुत सारी चीज़ बाहर जाचुकी है तो यह री इन्वेंट टीज़ नाइंटीन जीड़ पूर सो इसके तो इसके तो आपकी ना सर अगर आपकी बुद्धान जीड़ पूर्ट कर देपिली यह फुचरिस्टिक आजके मेरा ऐसा गोल है ती हर घर मेरे तरफ से हर घर डॉक्तर क्योंकि इंडिया इंडिया में तो नहीं बट बहुत चारी सी कंट्रीज जहां रेकी लीगर रेकी ग्राश्टर अच्टर अगर अगर डॉक्तर लगा से तो हां वो सकता है अगर आगे अगर सारे गरो मेरे रेकी अच्छा इसमें अभी बात होती है योग की तो योग में जिस तरह से योजी सी के द्वारा बड़े कोर्से ओरहे हैं म.A.M.S.C.P.H.D. क्या इसमें कोर्से अवेलेबल होते हैं कभी चात् करन्य हैं यूजी और इसमें अगर कि आए अपिस, क्या स्ट्र लॉगा कर रहां ऊच्छाटा ओर होते हैं म.A.My.S.C.P.H.D. क्याद स्टर अच्छाट स्टर योगा ड्रेनग राख की जितना भी इंडिन इंडिन ट्रिशन ंडिन इंडिया इंडिया के जो कास्टम isz्टीटेशन हो गया। ये शावी छीजा आगे बढ़ा कर रहा है है। हम लोग प्लाइट कर रहे हैं।्टीश्च फ्लानाः ग акadrat कर रहे हूं कोर्सरस्ण इस रंग्लं बाट ऐन्रेवल्स होते हैं सिखने के लिए prep relative एडवंस लेवल master level and grand mastership so definitely a process के साथ आप डिफिनिली कर सकते हैं आप एक लेवल तक आप लोगों की healing कर सकते हैं and एक लेवल के बाद आप लोगों को सिखा भी सकते हैं and grand mastership is overall thing सबसे बड़ी जो पुष्ट होती है एक छोटा सवाल और मेरा इसमें क्योंकि इंटर्वी आपका बहुत बड़ा हो जाएगा लेकिन थिर भी में क्योंकि आप से मिलना हुआ है तो बाते तो निकलेगी आज एक सवाल जो मेरा था विसे सबुप से जब मैं आपकी बारे में जब जब आता हूं तब भी पड़के आता हूं तो पड़ते पड़ते में एक चीज मेरा सामने थी जो आपका वर्ल्ट रिकॉर्ड में नाम आया था तो वो नाम किस तरह से दर्ज हुआ था और क्या इसे चीजह होई जिसे अगदम सापको इतने पैशन मिल गए मैं आपको स्टार्ट में ही बताए कि मेरा ऐसा कोई प्लान नहीं था कि मैं प्रफेशनी इसको पंटिन्यू करने आला हूं बट अपकोस जैसे कि ये केस स्थीक हुए तो लोगों तक बात पहुंची कि फी इतना बड़ा केस हील हुआ था जो कि में लिए भी काफी बड़ी ब तो उन्होंने रिसर्च की देन उनका दो से तीन महिने बाद कॉल आप हमारी रिसर्च के बाद हमें सेवें तो एट स्टूजिंस शॉटलिस्ट कि हैं बट उसमें से सबसे कम एज और सबसे जादा एक्स्पीरिंस के साथ और प्रैक्टिस जो एक्टिविडी प्रैक्टिस तो उसके बेसिस्न में अन्होंने स्लेक्टियाता है और फिर जर्णी कestarम करते जहिए जैसे कि मैं आपने इस अपी मिलता है तो यह भाई कॉण्सेप्ट हुआ तो यह भाई क्उन्से प्रच्टिए पीछे नही अग भाई अप सिर्फ अगर फ़ की चिंता करते रहेंगे त आपके सबसे ठेवरेट एक्टर का नाम क्या है? एप भोर्स करनका त अगर नंस्ट नाम राच रेपास 대hradun के फासsplाश देरादून के लाच के वाहिज झाल है यहाँ, देरा दुन नेंटाल के पासाँ और मुझे भी मा जाने का सोभा के मिला वहाँ वहाँ तो महाँ जुगरपल तक जाके हैं तो हम तो बड़ बड़ी बाते हैं यहाँ भी मुझे लोग भी मिलादेश थो एगाँ जिए पर दो कई तो यहाँ रॉज थो अवहाँ जाए तो इस बात से अटखेश यह नाया एज कि अ तो बड़ी थो दो ट्रस्ट खाइए अच्छा एगे अच्छा एक्सपरिजिए यह अच्छा एझाऑ आपको चैंजजि साथ्वि कहना है तर फेवरेट को मैं इसा को बनाता भी काफिर लुचे साथ पर हुड इसा हुआ है की अब है कि अगरवालों ने शादी हो जब कि अग्या करना फुर्स किया हो जादी हो वो तो वाले पैसे निता है ठीक है यह जवाब मुझे मिले हैं मुझे मेरे साथ को लोगों को पता जाएंगे तो पास्ता रेडी मिले बस हम यह चाहते हैं इसलिए कुछ सवाल थे हमारे सर हमारे जो दर्शक हैं इनके लिए कोई एक सोशल मेसेज अगर आप देना चाहें सोशल मेसेज मैं सिर्फ यही देना चाहूंगा कि आप जो भी काम कर रहे हैं तीन मंत्र हैं तीन गाइडेंस है जो आपको फॉलो हमेशा करनी चाहिए फॉलो दे प्रॉसेस अगर आप किसी कर रहे हैं तो इसको एक्चुली सही तरीके से करें उसमें लापरवाही ना करें दूसरी चीज़ ट्रस्ट और बिलीव तो हर चीज में नस्सरी अगर आप चल रहे हैं और आपका अपने पैरो पे ट्रस्ट नहीं तब तक आप चल भी नहीं सकता है जाहे वो कोई भी अपने काम नहीं करें अगर आपके अंदर ट्रस्ट नहीं तो फिर भी दवाई है ना दवाई नहीं काम करेंगे अगर आपको उस पर भरोसा नहीं है तो भरोसा एक बहुत बड़ी चीज़ जो आपकी लाइफ में हर मोड में काम आएगा वही है आपको ठ्यान देना है किस आप अगर नशो में भरोसा करेंगे तो आप उन चीजों में जाएंगे अगर आप अच्छी चीजों भरोसा करेंगे तो आप उन चीजों में जाएंगे तीसरा है लव दप्रोसेस जैसे कि हम सभी को पता है कि प्यार से बड़ी शक्ति कुछ भी नहीं है कि प्यार से तु कृढही सिर्मा को प्रक्रद कक् Leonard है निए था डिल से किया जाया अपक को अच्छे मन शे किया जाया जाया दिल से किया जाया प्यार के साथ किया थी 11 कि आपजर्व करेंगे आप यह नोटिस करेंगी कि आपको पाच परसेंट का बीस परसेंट में अपने अफ़ोट्स में बदल गया है आपको पता भी यही काम अगर में कोई मेरे घरवाले फोर्स फुली करवाते रहे तो शायद लोगों को रिजल्ट नी दिखते यह मैं अप अपने दिल से कर रहे हैं तो इसलिए यह इंटव्यू इतना अनर्जेटिक भी है इतना मजा भी आ रहे हैं तो क्यार हर एक चीज में इंपॉर्टेंट है यह जो तीन चीज हैं अगर आप यह तीनों चीजों को मिलाकर अपना कोई भी काम गरते हैं स्टेप्स लेते हैं थैंक्यों सर फोर वेरी ग्रेट मेसेज़ और वार व्यूवर्स एंड जितने भी व्यूवर्स से उन सभी को यह जरूर बताना चाहूंगा कि आप सर को इस्टाग्राम पे फोलो जरूर कीज़ेगा आयूश गुपता रेकी के नाम से इनकी इस्टाग्राम आईडी है आप जब सर से जुड़ेंगे तो आप इनके बारे में बहुत कुछ और भी जान पाएंगे तो आप उनसे जुड़े और हमारे इस शो को भी इतना ही आप प्यार दें और हमेशा ही शो को देखते रहें चाहें दो मिनित के लिए लेकिन आए जरूर तन्यवाद थैंक्यों सर तो मैंने देखा इन्होंने काफी काफी अलग अलग फील्ड के लोगों से के साथ discussion किया है नहीं नहीं information लोगों तक पहुचा रहे हैं आप लोगों तक पहुचा रहे हैं तो यह काफी अच्छी चीज है and definitely please continue it क्योंकि लोगों को जरूरत है अलग अलग information की तो या, thank you so much for inviting me, thank you sir